दोस्तों, अगर आप यूपी स्कॉलरशिप का रिन्यूअल फॉर्म फिलअप करना चाहते हो, किसी भी क्लास के छात्र हो, तो आज के इस वीडियो में सारी जानकारी आपको हम देने वाले हैं। कैसे आप खुद से ही अपने मोबाइल फ़ोन से अपना फॉर्म फिलअप कर पाओगे, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो सारी डिटेल हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। अगर आप किसी भी क्लास का, चाहे B A B S C B com का हो या डिग्री डिप्लोमा या इंटरमीडिएट हाई स्कूल का रिन्यूअल फॉर्म फिलअप करना चाह रहे हैं तो सबसे पहले आपको यूपी स्कॉलरशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना रहेगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। डायरेक्ट आप लिंक से आप इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टूडेंट का, तो सिंपली आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सर ले जाना है। तो यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन, फ्रेश लॉगिन और रिन्यूअल लॉगिन, तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले अगर आपने न्यू फॉर्म फिलअप करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको फ्रेश लॉगिन से अपना फॉर्म फिलअप करना रहेगा। फ्रेश लॉगिन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, post matric, pre matric student login, intermediate student login और यहाँ पर अदर देन इंटरमीडिएट लॉगिन। इसके बाद अगर आप रिन्यूअल फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको रिन्यूअल लॉगिन पे जाना है और यहाँ पर आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अगर आप हाई स्कूल या फिर आप इंटरमीडिएट के छात्र हैं तो यहाँ पर इंटरमीडिएट से अपना लॉगिन करेंगे, हाई स्कूल के छात्र हैं तो यहाँ पर प्री मैट्रिक स्टूडेंट से लॉगिन करेंगे। नीचे यहाँ पर अगर आप Post matric other than intermediate के छात्र हैं, B A B S C B com degree diploma कोई कोर्स कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको पोस्ट मैट्रिक अदर देन से अपना फॉर्म लॉगिन करना होगा। नीचे यहाँ पर अदर स्टेट के लिए दिया हुआ है, अदर स्टेट के स्टूडेंट लॉगिन कर सकते हैं। हम यहाँ पर बात करने वाले हैं post matric other than intermediate जो स्टूडेंट रहेंगे वह अपना फॉर्म रिन्यूअल कैसे करेंगे, हम यहाँ पर आपको बताने वाले हैं। जो भी अदर जो post matric other than intermediate के छात्र हैं वो अपना फॉर्म फिलअप करने के लिए, अपना फॉर्म भरने के लिए सिंपली यहाँ पर post matric other than intermediate वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। सबसे पहले आपको दो हज़ार बाईस तेईस का जो आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा उसको फिलअप करना है। जो आपने पिछली बार फॉर्म अपना फिलअप किया था उसमें एक रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिला था। इसके बाद आपको यहाँ पर date of birth fill up करनी है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी। Then यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड जो आपने बनाया था रजिस्ट्रेशन में उसको फिलअप करना है। नीचे आपको यहाँ पर कैप्चा कोड जो दिख रहा है, कैप्चा कोड इस बॉक्स में डालकर सबमिट करना होगा। अगर आप यहाँ पर अपना पासवर्ड भूल चुके हैं, आपको नहीं पता है, तो यहाँ पर आपको नीचे फॉरगेट पासवर्ड का भी ऑप्शन है, यहाँ से अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। यहाँ से जब चेंज करोगे तो यहाँ पर आपको बेसिक डिटेल हाई स्कूल की फिलअप करनी रहेगी और आपका पासवर्ड आपको मिल जाएगा। पासवर्ड यहाँ पर registration number, mobile number, date of birth डालने के बाद सिंपली आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप इस प्रकार से लॉगिन हो जाओगे। जैसे आप लॉगिन हो जाओगे तो यहाँ पर आपका देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट आप यहाँ पर लॉगिन हो चुके हैं। अगर आप fresh renewal form fill up कर रहे हैं तो यहाँ पर आप नीचे यहाँ पर आपको आधार प्रमाणीकरण करना होगा। आपका रजिस्ट्रेशन पहले से कंप्लीट है।
Then यहाँ पर आपको अपना आधार प्रमाणीकरण करने के लिए प्रमाणीकरण आधार नंबर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको इसको ऊपर स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ। नीचे यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर फिलअप करना रहेगा। Then यहाँ पर दोबारा से अपना आधार नंबर देना रहेगा। दोनों बॉक्सों में अपना आधार नंबर फिलअप कर लोगे, जो भी आपका आधार नंबर रहेगा। यहाँ नीचे आपको टर्म कंडीशन एक्सेप्ट करके कैप्चा को डालकर वेरीफाई आधार पे क्लिक करना होगा। पहले आपको अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ जरूर चेक कर लेनी है कि आपका जो आधार है प्रेजेंट टाइम में उसमें आपका नाम और जो रजिस्ट्रेशन में नाम है और डेट ऑफ बर्थ है वो सेम है, तभी आपका यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन होगा। अगर आपका यहाँ पर नहीं है तो पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन में करेक्शन कराना होगा, जिसके लिए आपको डिस्ट्रिक्ट जाना रहेगा अपने समाज कल्याण ऑफिस को। वहाँ से आपको करेक्शन कराने के द्वारा अपना आधार वेरिफिकेशन करना रहेगा। जैसे आप वहाँ पर आधार वेरिफिकेशन आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका आधार प्रमाणीकरण हो जाएगा। अगर आपको कोई मिस्टेक है तो यहाँ पर आपको समाज कल्याण ऑफिस में जाकर अपना यहाँ पर नाम जो भी रजिस्ट्रेशन में रहेगा उसको चेंज करा लेना, अपने आधार पे जो रहेगा उसको आपको रजिस्ट्रेशन में कराना रहेगा। Then यहाँ पर आपको आधार वेरिफिकेशन करना होगा। अगर आप ऐसे कर देते हैं, अगर यहाँ पर आपको तीन बार करने का समय मिलेगा, तीन बार से अधिक अधिक इसमें प्रयास करते हैं तो यहाँ पर आपका फॉर्म लॉक हो जाएगा। लॉक होने के बाद दोबारा से आप अपना आधार वेरिफिकेशन नहीं कर सकते हैं, इसलिए आपको ध्यान देकर अपना आधार वेरिफिकेशन करना होगा। तो एक चीज़ आप यहाँ पर नोटिस कर लीजिए, पहले आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ सही होना चाहिए। अगर सब कुछ सही है तो आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपका आधार प्रमाणीकरण सफलतापूर्वक हो जाएगा, डेमोग्राफिक सत्यापित हो चुका है। अब यहाँ पर आपको क्लिक here Aadhaar authentication का ऑप्शन आ रहा है, जो ओ टी पी के थ्रू आपको आधार ऑथेंटिकेशन करना होगा, जिसके लिए यहाँ पर आपको click here Aadhaar O T P authentication का जो ऑप्शन है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना रहेगा अपना आधार ओ टी पी से जो वेरीफाई करने के लिए। तो यहाँ पर जैसे आप click here for Aadhaar O T P authentication वाले ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी भेजा जाएगा। आपका आधार से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए। यहाँ पर आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ देखने को मिल जाएगी। नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिसेंट ओ टी पी का, तो नीचे यहाँ पर आपको सिंपली रिसेंट ओ टी पी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना रहेगा। जैसे ही यहाँ पर रिसेंट ओ टी पी वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करते हो तो जो आपसे आधार के जो अभी आपके आधार से नंबर जुड़ा होगा उस पर एक ओ टी पी भेजा जाएगा। ओ टी पी आपको देख सकते हैं, O T P has been send your mobile number. Mobile number के लास्ट चार अंक शो हो जाएंगे और यहाँ पर आपको आधार बेस जो आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओ टी पी भेजा गया। अब यहाँ पर आपको ओ टी पी डालना रहेगा जो भी आपके नंबर पे प्राप्त हुआ। Then यहाँ पर verify Aadhaar by mobile O T P वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना रहेगा। जैसे आप यहाँ पर ओ टी पी डाल लेते हो, Aadhaar verify Aadhaar by mobile O T P का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका आधार प्रमाणीकरण हो चुका है, देख सकते हैं। यहाँ पर आधार प्रमाणीकरण होने के बाद अब यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर सत्यापन करना होगा, जिसके लिए यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर सत्यापन हेतु का जो ऑप्शन देखने को मिला है वो ग्रीन हो चुका है। सिंपली आपको यहाँ पर जो भी रिन्यूअल कैटेगरी के छात्र हैं उनको यहाँ पर मोबाइल वेरिफिकेशन करना अनिवार्य है, तभी आगे आप अपना फॉर्म फिलअप कर पाओगे। जिसके लिए आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर सत्यापन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे इस प्रकार से अगर आपको इंटरफेस आ जाता है, इस प्रकार का एरर आ जाता है, यहाँ पर आपकी डिटेल शो नहीं होती है, ऊपर आपको यहाँ पर कुछ एरर शो हो जाता है, तो यहाँ पर आपको घबराने की बात नहीं, होम पे क्लिक कर देना है। दोबारा से जैसे आप यहाँ पर होम पे क्लिक करोगे तो फिर से आपको वहीं पे आ जाना है अपने पेज पे। यहाँ पर आपको फिर से मोबाइल नंबर सत्यापन हेतु वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो प्रॉब्लम आया था वो सॉल्व हो चुका है। दोबारा से जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे जो ऊपर प्रॉब्लम आया वो भी सॉल्व हो चुका है, नीचे आपकी डिटेल भी आ चुकी है। अब यहाँ पर आपको नीचे मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आ चुका है। सिंपली आपको इसमें मोबाइल नंबर अपना फिलअप करना रहेगा, जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन में जुड़ा होगा वही डालना रहेगा। Then यहाँ पर आपको टर्म कंडीशन एक्सेप्ट करना है। नीचे यहाँ पर कैप्चा कोड डालकर सबमिट पे क्लिक करना होगा। यह ध्यान रखना है कि जो आप नंबर इसमें डाल रहे हो वो कुछ किसी दूसरे में आपका किसी भी दूसरे यूपी स्कॉलरशिप में रजिस्टर्ड ना होना चाहिए। अगर आपका रजिस्टर्ड होता है तो यहाँ पर आपका सत्यापन नहीं होगा। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ओ टी पी डालने का ऑप्शन आएगा। सिंपली आपको ओ टी पी इस बॉक्स में फिलअप कर लेना है। ओ टी पी फिलअप करने के बाद साइड में आपको यहाँ पर कैप्चा कोड देखने को मिला होगा। यहाँ पर आप अगर आपको कैप्चा कोड शो नहीं होता तो यहाँ साइड में रिफ्रेश का बटन है, सिंपली आपको रिफ्रेश पे क्लिक करके कैप्चा कोड दोबारा से आ जाएगा। जैसे आप रिफ्रेश पे क्लिक तो कैप्चा कोड इस बॉक्स में फिलअप कर लेना है। Then नीचे यहाँ पर आपको submit O T P proceed registration का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना रहेगा। तो हम यहाँ पर ओ टी पी फिलअप कर रहे हैं और यहाँ पर कैप्चा कोड फिलअप करके submit O T P proceed registration पर जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका मोबाइल सत्यापन होने के साथ साथ एन पी सी आई सत्यापन हो जाएगा। अगर आपका एन पी सी आई से अकाउंट लिंक होगा तभी यहाँ पर आपका एन पी सी आई सत्यापन होगा। अगर आपका एन पी सी आई से अकाउंट लिंक नहीं होगा तो यहाँ पर आपका एन पी सी आई सत्यापन नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको अपने बैंक जाना है, वहाँ पर एन पी सी आई सत्यापन कराना है। उसके सत्यापन कराने से अड़तालीस घंटे से बहत्तर घंटे बाद दोबारा से आपको एन पी सी आई सत्यापन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके चेक एन पी सी आई status पे जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका एन पी सी आई सत्यापन कंप्लीट हो जाएगा। एन पी सी आई सत्यापन होने के बाद नीचे यहाँ पर आपको अपना फॉर्म संशोधित करना रहेगा। जो आपका फॉर्म रहेगा यही आपका मेन होता है। यहाँ पे अगर आप मिस्टेक कर देते हो तो आपका स्कॉलरशिप नहीं आता। इस फॉर्म को आपको सही से अपना फिलअप करना है, जिसके लिए यहाँ पर नवीनीकरण आवेदन पत्र पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की डिटेल आपकी शो हो जाएंगी। यह फॉर्म आपको चार स्टेप में फिलअप करना है। शैक्षिक विवरण, निजी विवरण, शुल्क संबंधी विवरण और गत वर्ष का विवरण, चार स्टेप में आपको कंप्लीट करना रहेगा अगर आप एस सी कैटेगरी के छात्र होते हैं तो। अगर आप यहाँ पर ओ बी सी के कैटेगरी के छात्र तो यहाँ पर आपको बैंकिंग डिटेल देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको बैंकिंग डिटेल भी फिलअप करनी रहेंगी। अगर आप एस सी कैटेगरी के छात्र हैं तो यहाँ पर आपको बैंकिंग डिटेल फिलअप करने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले आपको शैक्षिक विवरण फिलअप करना है, जिसके लिए आपको शैक्षिक विवरण पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपकी सारी डिटेल पहले से ही फिलअप रहेगी, इसमें केवल आपको जो पाठ्यक्रम का वर्तमान एडमिशन डेट है वही फिलअप करने की जरूरत है। यहाँ पर अगर आपको पाठ्यक्रम का जो नाम है वो सेलेक्ट नहीं होता है, यहाँ पर सेलेक्ट करने की कोर्स सेलेक्ट करने की प्रॉब्लम आ जाती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना है, क्योंकि जब तक आपके स्कूल का स्टार्ट नहीं होगा तब तक यहाँ से आप सेलेक्ट नहीं कर पाओगे। यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक से ही पहले से ही सेलेक्ट रहेगा अगर आप रेनुअल कैटेगरी के छात्र होगे। फ्रेश फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। रेनुअल कैटेगरी के जो छात्र रहेंगे उनको यहाँ पर सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिक फिलअप रहेगा पहले से। यहाँ पर आपको पाठ्यक्रम के जो वर्तमान पाठ्यक्रम रहेगा उसकी डेट, जो भी एडमिशन डेट रहेगी उसको फिलअप करना है। बाकी सारी डिटेल पहले से ही फिलअप रहेगी। अगर आप राशन कार्ड नंबर देना चाहते हैं तो यहाँ पर डालकर कैप्चा कोड डालकर सबमिट पे क्लिक करके आपका फॉर्म अपडेट कर सकते हैं। केवल यहाँ पर आपको डेट चेंज करनी है एडमिशन की, जो भी आप फर्स्ट ईयर में जो आप फाइनल में आप जो जिस भी क्लास का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं उसकी यहाँ पर आपको डेट फिलअप करनी है जिस भी डेट में आपने एडमिशन लिया है। अब यहाँ पर आपको निजी विवरण फिलअप करना है। निजी विवरण में आपको जैसे फिलअप करने के लिए निजी पर आपको अपने निजी विवरण पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको पूछ रहा है क्या आपके पिता यहाँ पर साक्षर हैं, तो यहाँ पर अगर आप साक्षर हैं तो यहाँ पर कितना पढ़े हैं, किस क्लास तक पढ़े हैं वो आपको सेलेक्ट करना रहेगा। माता साक्षर हैं तो यहाँ पर यस करोगे तो यहाँ पर आपको कितना पढ़े हैं वो सेलेक्ट करना रहेगा। जो यहाँ पर बॉक्स बने हैं इन्हें आप छोड़ सकते हैं, इन्हें फिलअप करने की जरूरत नहीं है। कैप्चा कोड फिलअप करके यहाँ पर आपको अपडेट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर अपडेट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका फॉर्म अपडेट हो जाएगा। जैसे आप अपडेट हो जाता है, अब यहाँ पर आपको शुल्क संबंधी डिटेल फिलअप करनी है, जिसके लिए यहाँ पर आप शुल्क संबंधी पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी फीस डालनी रहेगी, जो भी आपकी अनुमोदित नॉन रिफंडेबल शुल्क होगी आपको अपने कॉलेज से पता कर लेना कितनी आपकी फीस पड़ने वाली। तो यहाँ पर आपको उसको फीस डाल देंगे, कैप्चा कोड डालकर टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करके अपडेट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर जैसे अपडेट पे क्लिक करोगे तो ये आप फॉर्म आपका अपडेट हो जाएगा। यहाँ पर आपका आप गत वर्ष का विवरण फिलअप करने का ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको गत वर्ष का विवरण देना है, जैसे कि आप पिछले वर्ष में पास थे या प्रमोट थे वो सेलेक्ट करना है। इसके बाद गत वर्ष की परीक्षा प्रणाली क्या थी, सेमेस्टर प्रणाली थी, वार्षिक परीक्षा प्रणाली थी। यहाँ पर आपको गत वर्ष का अंक प्रणाली क्या थी, वार्षिक अंक प्रणाली प्रणाली थी या फिर आपकी सी जी पी जी एस प्रणाली थी। आप अपने हिसाब से जो भी आपकी रहेगी आपको कॉलेज से पता करके इसमें फिलअप कर लेना है। Then यहाँ पर आपको प्रतांक जो भी आपको नंबर मिले थे गत वर्ष में उसको फिलअप करना है, जितने भी आपको नंबर प्राप्त हुए थे। गत वर्ष का पूर्णांक जो भी था वो आपको यहाँ पर फिलअप करना रहेगा। जैसे आप पूर्णांक फिलअप करोगे तो यहाँ पर आपका परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। संस्था का नाम यहाँ पर पहले से ही फिलअप रहेगा। कैप्चा कोड डालकर अपडेट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जैसे ही अपडेट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका फॉर्म अपडेट सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका फॉर्म अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, सिंपली आपको यहाँ पर जैसे अपडेट हो जाता है, अपडेट होने के बाद यहाँ पर आपको होम का बटन देखने को मिला है, तो यहाँ पर आपको होम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ से फॉर्म अपडेट अपना अपडेट कर लेते हो। जैसे आप होम पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर फॉर्म अपडेट हो चुका है। यहाँ पर ग्रीन टिक लग चुका है। फोटो आपका पहले से ही अपलोड था। अब यहाँ पर आप जांच है तो आवेदन प्रिंट अपना कर सकते हैं। ये इनेबल हो चुका है। अब यहाँ पर आपको इतना ही फिलअप करना है। अगर आप रिन्यूअल फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो ज़्यादा डिटेल आपको फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ बेसिक डिटेल है इनको फिलअप करने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर जांच है तो आवेदन प्रिंट करने के लिए इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हो अगर आपको इस प्रकार का एरर आ जाता है, आपका फोटो शो नहीं होता है, बॉक्स में आपका फोटो शो नहीं दिखता है, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, घबराना नहीं। तो सीधे आपको यहाँ पर फोटो अगर आपको नहीं दिखे तो यहाँ पर आपको रिफ्रेश का बटन होगा, रिफ्रेश पे आपको क्लिक करना, मोबाइल से कर रहे हो तो आपको रिफ्रेश कर लेना है। जैसे यहाँ पर आप रिफ्रेश करोगे, अगर आपको सर्वर की प्रॉब्लम आ जाती है तो दोबारा से आपको इसको रिफ्रेश कर लेना है। जैसे आप इसको रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पर आपका फ़ोटो शो हो जाएगा। रिफ्रेश आपको तब तक करते रहना है जब तक आपका फ़ोटो शो ना हो जाए। एक बार में अगर नहीं होता तो वहाँ पर आपको दोबारा से अपना रिफ्रेश कर लेना है। फिर भी नहीं होता तो आपको दोबारा से अपना फॉर्म रिफ्रेश कर लेना है। जब तक आपका फ़ोटो शो ना हो जाए तब तक आपको रिफ्रेश करते रहना है। जैसे आप यहाँ पर रिफ्रेश करोगे इसके बाद यहाँ पर आपका फ़ोटो शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका फ़ोटो आ चुका होगा। जैसे आपका यहाँ पर फ़ोटो आ जाता है तो आप इसे प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आपकी सारी डिटेल शो हो जाएंगी। यहाँ पर आपको प्रिंट का जो ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ से आप अपना फॉर्म प्रिंट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको this page print पे क्लिक करके अपना फॉर्म प्रिंट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो बैक का बटन है सिंपली आपको यहाँ पर बैक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप बैक पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका ग्रीन टिक लग चुका है। अब यहाँ पर आपको जांच उपरांत अपना आवेदन फॉर्म सबमिट करने का ऑप्शन ग्रीन हो चुका है। अब यहाँ पर आप अपना फॉर्म चेक कर लेंगे या चेक कराने के बाद स्कूल में अपना फॉर्म यहाँ पर लॉक करना होगा। तो सब कुछ डिटेल चेक करने के बाद ही अपने फॉर्म को लॉक करें। यहाँ पर जब फॉर्म आप लॉक कर दोगे उसके तीसरे दिन यहाँ पर आप अपना संस्था में जमा करने हेतु आवेदन प्रिंट कर सकते हैं। जो संस्था में आपको हार्ड कॉपी जमा करनी है वो आप तीन दिन बाद यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको तीन दिन का समय दिखाया जाता है, लेकिन यहाँ पर आपका अड़तालीस घंटे बाद तुरंत, अड़तालीस नहीं, आपका चौबीस घंटे बाद यहाँ पर आपका फॉर्म इनेबल हो जाता है। यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हैं अपना फॉर्म। कभी-कभी इसमें समय लग सकता है, तो यहाँ पर अगर आपका एक दिन में नहीं होता तो दूसरे दिन ज़रूर हो जाएगा। अगर आपका नहीं होता तो यहाँ पर आपको वेट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपका जांच हेतु जो संस्था में जमा करने हेतु प्रिंट है वो निकल आएगा। जैसे ही आपका प्रिंट निकल आए तो आप अपने कॉलेज में जाके जमा कर देंगे। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।